जोहार झारखंड, नमस्कार। Live Indian guard से मैं केतकी। तो अभी सबसे बड़ी खबर जो BBMKU की है वो है यूथ फेस्टिवल। 5, 6 और 7 फरवरी को बृहद आयोजन होने जा रहा है। उसे संबंधित डिटेल्स हम आपसे शेयर कर रहे हैं बार बार। और अब इन 3 दिनों में क्या कुछ होना है, क्या कुछ खास इवेंट्स होने हैं, कौन-कौन से लोग इसमें सम्मिलित होंगे और जो भी अन्य डिटेल्स है वो अभी आपसे साझा, साझा करने जा रही हूँ मैं। मेरे हाथ में वो नोटिफिकेशन है जिसमें 3 दिन में कौन-कौन से कार्यक्रम होने वाले हैं उन सब का उल्लेख है। तो सबसे पहले आपको बता दूं, एक झांकी से शुरुआत होने वाली है इस बृहद कार्यक्रम की। ये झांकी जो है ये नए समाहरणालय भवन जो बरवाअड्डा रूट में है वहाँ से शुरू होगा और उसके बाद वो झांकी BBMKU कैंपस आएगी। रिपोर्टिंग टाइम 9 बजे रखी गई है स्टूडेंट्स के लिए और वहाँ से, अ, वीसी जो हैं, अ, BBMKU के डॉक्टर पवन कुमार पोद्दार, अ, वो, अ, झांकी की शुरुआत करेंगे वहाँ से। और उसके बाद जब झांकी यहाँ पहुँचेगी, लगभग लगभग का टाइम रखा गया है 11 बजे का कार्यक्रम की शुरुआत जो BBMKU कैंपस में हो रही है, मतलब डेढ़ दो घंटे का वक्त दिया गया है इस बीच पूरे प्रोसेसन को। 11 बजे डिग्निटरीज जो हैं वो स्टेज की तरफ बढ़ेंगे, उसके बाद उन्हें बुके दिया जाएगा, फिर दीप प्रज्वलन किया जाएगा, सरस्वती वंदना होगी, कुलगीत होगा और उसके बाद डीएसडब्ल्यू मैम जो हैं 11:35 में वो वेलकम स्पीच डिलीवर करेंगी। इसके बाद 11:50 में जो चीफ गेस्ट हैं उनका स्पीच है और उसके बाद जो भी कार्यक्रम आगे है वो प्रोग्रेस करेगा, मोमेंटो दिया जाएगा वगैरह, जो रीति रिवाज होते हैं किसी भी कार्यक्रम में वो सब संपादित किए जाएंगे। और 12:40 में नेशनल एंथम होगा। इस पूरे नोटिफिकेशन की जो डिटेल है वो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक की तरह मिलेगी, Facebook लिंक की तरह, आप वहां जाकर माइन्यूट डिटेल्स पढ़ सकते हैं। 12:40 नेशनल एंथम के बाद 1 बजे लंच की टाइमिंग है और उसके बाद शुरू होंगे इवेंट्स। जी हाँ, जिस यूथ फेस्टिवल का इंतज़ार कोयलांचल कर रहा है उसमें जो इवेंट्स होने वाले हैं उसके कारण ही हो रहा है उसका इंतज़ार। तो इवेंट्स जो हैं 3 स्टेज इसके लिए बनाए गए हैं और उसके अलावा सेंट्रल लाइब्रेरी हॉल जो है वहाँ पर भी काफ़ी कुछ होने वाला है। तो 2 बजे से ये इवेंट शुरू होंगे उस दिन और उसके बाद वो प्रोग्रेस करेंगे, 4:30 बजे तक का कार्यक्रम रखा गया है। हालांकि क्योंकि ये बहुत बृहद कार्यक्रम होता है, ऐसे में समय सीमा जो है थोड़ी ऊपर नीचे ज़रूर होगी क्योंकि काफ़ी पार्टिसिपेंट्स होते हैं इसमें। इन 3 दिनों में उम्मीद जताई जा रही है कि 450 से 500 स्टूडेंट्स इस कैंपस में पार्टिसिपेंट्स के सौ-, तौर पर शामिल होंगे। उसके अलावा BBMKU के जो स्टूडेंट्स हैं वो आ सकते हैं, कार्यक्रम देख सकते हैं, उनके लिए कोई मनाही नहीं है।
इसके अलावा अगर कोई आप किसी को साथ लाना चाहें तो भी लेकर आ सकते हैं, उसके लिए मनाही नहीं है। अब उसके आगे की बात करती हूँ, दूसरे दिन जो इवेंट प्रोग्रेस हो रहा है, इवेंट की टाइमिंग है नौ बजे से इवेंट शुरू हो जाएंगे और उसके बाद दूसरे दिन शाम साढ़े आठ बजे, मतलब आप मान सकते हैं कि रात नौ दस बजे तक कार्यक्रम दूसरे दिन चलने वाला है। और उसके बाद डे थ्री जो है, तीसरा दिन मतलब सात तारीख, उस दिन कुछ पर्टिकुलर इवेंट्स ही रखे गए हैं, केवल दो तीन इवेंट्स हैं। जैसे सबसे पहले क्विज है जिसकी टाइमिंग दस से बारह है, फिर फोक और ट्राइबल डांस है जिसकी टाइमिंग बारह से डेढ़ है, और फिर वैलेडिक्टरी सेशन है ढाई बजे से। क्लोजिंग सेरेमनी का वो दिन है। ऐसे में ढाई बजे बजे से जो कार्यक्रम शुरू होगा, उसके बाद उसी में प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी जो है वो उसी दिन संपन्न होगी। और कार्यक्रम तय समय अनुसार चार दस में नेशनल एंथम तय किया गया। हालांकि आप समझ सकते हैं थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो होगा ही। और ये तीन दिनों की समय सारणी है, किस तरीके से कार्यक्रम जो है एक के बाद एक इवेंट जो है वो संपादित किए जाएंगे। और तीन स्टेज के अलावा सेंट्रल लाइब्रेरी हॉल जो है उसे भी बुक किया गया है। स्टेज वन तो मेन स्टेज है जो आप BBMKU कैंपस में देखेंगे, एक पांडाल बना है, उस बस कार्य जो है वो प्रोग्रेस हो रहा है। इसके अलावा स्टेज थ्री जो है वो रूम नंबर जीरो सिक्स टू को बनाया गया है और स्टेज टू जो है वो room number L T zero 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 one को बनाया गया है। इसके अलावा कुछ फीस भी ली जाती है टीम की तरफ से। एक और आपको अभी खबर के ज़रिए हम बताएंगे, वीसी जो है उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई हुई थी BBMKU के वीसी ने, और उन्होंने बताया है कि इन तीन दिनों में क्या खास होने वाला है। अब हम आपके साथ जो भी अपडेट होगी वो share करेंगे। कमेंट बॉक्स में आप हमें बताएं क्या आप कभी, कभी भी यूथ फेस्टिवल में शामिल हुए हैं या पहली बार है ये, और एक्साइटमेंट का लेवल क्या है।